नमस्कार आप लाइट चिटीज देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ सौमेराथी आसन सोल की सीट पर भी वोटों की गिंती चालू है और वहाँ बिहारी बाबु का जो जादू है वो साफ नदर आ रहा है बिहारी बाबु शत्रुगन सिना पहले राउंड की काउंटिंग के बाद अब आगे चल रहे हैं और आपको बता दे कि बीजेपी को उनने पचार दिया है पहले राउंड की जो तस्वीरे सामने आई है जो वोटों की गिंती हो रही है उसमें भी पहले राउंड के बाद नजर आ रहा है कि बिहारी बाबु शत्रुगन सिना ने बीजेपी कि बंगाल में इस बार बिहारी बाबु का जादू चल गया है क्योंकि अब वोटों की गिंती में वो आगे चल रहे हैं हलागे जब गिंती के शुरुआत की गए थी तो अगनी मित्रा पॉल की लीड बताई जा रही थी लेकिन जब पहले राउंड के तस्वीरे साफ हुई रहे हैं आपको इवी बिता दे कि शनिवार को सुबह 8 बजे से ही वोटों की गिंती शुरू कर दी गई है जब सीट में वोटिंग डाले कि मंगलवार को सीट के लिए वोट डाले लोग उने 66.42% लोग आय थे शामिल हुए वोटिंग में अपने वोट डाले और अब जब हो रही है जब रुजान निकलकर सामने आ रहे तो पहले राउंड में भाजपा को त्रेमूल कॉंगरेस ने पचार दिया है पहले भी हमने देखा है कि किस तरीके से पंजाब में इस बार बिहारी बाबु का जो बोल वाला है वो रहा है बंगाल में भी अब कुछ वैसी तस स्वीर नजार आ रही है क्योंकि बिहारी बाबु शत्रुगन सिना का जो जादू है वो बंगाल पर दिखाई दे रहा है आसन सूल की सीट पर वो आगे चल रहे हैं और एक बार फिर भाजपा के लिए बड़ा जटका हो सकता है क्योंकि शत्रुगन सिना पहले उनके साथ ही चुनाव लड़ते थे पहले उनहीं के साथ ही थे लेकिन उसके बाद भाजपा का साथ छोड़कर वो त्रिनमूल कॉंग्रेस के साथ चले गए जहां वो काफी जादा बहतरीन प्रदर्शिन करें और भाजपा को एक पर फिर से बड़ा जटका जो है वो लग सकता आपको ब बाए जो आने पड़े और आसन सोल की जो लोग सबसीट पर वोटिंग की गए और शनिवार को सुबह 8 बज़े से ही वोटों की गिंती जो है वो चालू है शुरुवाती रुजहान जो आना शुरू हुए थे तो लोगों को ये लगा कि अगनी मित्रा पॉल जो है इस बार बाजी मार सकती है क्योंकि ये सीट पहले से ही भाजपा के खाते मी थी और इसे लिए भाजपा की जीत लोग उमीद कर रहे थे कि ये हो सकती है लेकिन जुस तरीके से अब रुजहान सामने आ रहे हैं शत्रुगन सिनहा ने आपको इबार फर बता दे कि भाजपा को पीछे छोड़ दिया है साफ नजर आ रहा है कि भाजपा के लिए इस सीट पर अब जीत हासल करना उतना आसान नहीं लगरा जोस तरीके से लोग उमीद लगाए बैठे थे कि ये सीट एक बार फिर से भाजपा अपने ही खाते में लेकर जाएगी लेकिन शत्रुगन सिनहा के जाद छटका लगे लेकिन कुछी देर में पूरी तस्वीर साफ हो जाए गया बाकी की वीडियो के लिए चानल के साथ बने रहें अगर इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें ला